हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं Ranjan राज और आज हम लोग बात करने वाले हैं CITS Admission 2022 की। ठीक है, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा कि क्या CITS course करने से, सिर्फ CITS course करने से आप ITI के Instructor बन जाएंगे, तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप 2022 में CITS का कोर्स करना चाहते हैं तो हमारे मॉडल पेपर उपलब्ध हैं, इसको आप ले सकते हैं और तैयारी में आपको मदद मिलेगी। यहाँ पर जो प्रीवियस ईयर में प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को भी यहाँ पर रखा गया है। अब देखिए, CITS course जैसा कि आपको पता है ITI में Instructor बनने के लिए, ठीक है, एक कोर्स है। ठीक है, जैसा कि अभी, अ, उत्तर प्रदेश में वैकेंसी आई थी ITI Instructor की, झारखंड में वैकेंसी आई थी, तो वहाँ पे आपसे दोनों में आपसे NCIC certificate मांगा गया था। NCIC certificate वही सर्टिफिकेट होता है जो CITS course करने के बाद आपको मिलता है। लेकिन कुछ और चीज़ें भी हैं जिसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आप Instructor बन पाएंगे। उसमें से जो सबसे बड़ी चीज़ आती है वो आती है experience. तो experience के बारे में जो भी आज आपके डाउट हैं, जितने भी डाउट हैं, सारे डाउट मैं आपको क्लियर कर दूंगा, ताकि CITS course करने से पहले आपको सारी जानकारी रहे। ऐसा नहीं कि आपने CITS course कर लिया और बाद में आपको पता चलता है कि यार ऐसा भी होता है, तो आपका वो एक साल और जो पैसा आपने उसमें इन्वेस्ट किया वो आपका ख़राब गया। अगर आप उतना इंतज़ार नहीं कर सकते, हालांकि कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती, अगर आप कहीं पर मेहनत करते हैं तो उसका लाभ कहीं न कहीं पर ज़रूर मिलता है, लेकिन सही समय पर उसका लाभ मिलना बहुत ज़रूरी है। तो experience की बात करें तो आपको पता है कि ITI के छात्र भी CITS का कोर्स कर सकते हैं, DIPLOMA वाले भी कर सकते हैं और BTech यानी कि BTech या डिग्री वाले भी ये कोर्स कर सकते हैं। तो तीनों के लिए जो अलग-अलग experience की डिमांड हो-, होती है, क्योंकि ITI 2 साल का कोर्स है तो जाहिर सी बात है इसने यहाँ पर कम समय दिया है ITI वाले बच्चे ने, तो इसको ज़्यादा experience चाहिए होगा। DIPLOMA 3 साल का होता है, इसने यहाँ पे 3 साल का समय दिया है तो इसको थोड़ा कम experience चाहिए होगा। इसी तरीके से BTech या डिग्री कैंडिडेट हैं जिन्होंने 4 साल का BTech किया हुआ है, तो उन्होंने यहाँ पर ज़्यादा समय दिया हुआ है तो उनको experience में कम समय देना होगा। तो ITI के लिए 3 साल का experience आपसे मांगा जाता है, DIPLOMA के लिए 2 साल का experience आपसे मांगा जाता है और BTech या डिग्री के लिए आपसे 1 साल का experience मांगा जाता है। अब देखिए, ये जो experience है ये ऐसा नहीं है कि आपने इंटर पास किया, experience ले लिया और उसके बाद ITI किया। ये जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन है इसके पास आउट होने के बाद होना चाहिए, यानी कि आपने DIPLOMA किया उसके बाद का experience काउंट होगा, ITI किया उसके बाद का experience काउंट होगा, DIPLOMA किया उसके बाद का experience काउंट होगा। अब देखिए, अगली जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो है CTI।
ये आपको चीज़ें क्लियर हो गई कि ITI को तीन साल का, DIPLOMA को दो साल का और BTech को एक साल का experience चाहिए टेक्निकल क्वालिफिकेशन के पास आउट होने के बाद। अब यहाँ पे बात आती है CTI की या CITS भी इसको बोलते हैं, ठीक है। पहले CTI बोला जाता था, अब इसको CITS बोलते हैं। तो अब यहाँ पे बात आती है, मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में समझिए कोई लड़का 2017 में पास आउट है, ठीक है, और अब ये CITS का कोर्स करना चाहता है, यानी कि 2022-23 में, ठीक है। तो पास आउट 2017 में हो गया, अब CITS का कोर्स करना चाहता है 2023 में। तो इसका जो experience है, काफ़ी ज़्यादा लड़के मेरे पास कमेंट करते हैं, जो experience है वो कब का माना जाएगा, CITS के पहले का experience माना जाएगा या CTI करने के बाद जो हम experience लेंगे वही काउंट होगा? तो जी ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके पास experience होना चाहिए टेक्निकल क्वालिफिकेशन के बाद, वो चाहे CTI के पहले हो या CTI के बाद। मान लीजिए इस स्टूडेंट की बात करता हूँ, 2017-18 जो भी पास आउट है, DIPLOMA किया है इसने, अब इसको कितना चाहिए Instructor बनने के लिए, दो ईयर का experience plus CITS course. तो मान लीजिए अगर इसने किसी कंपनी में काम किया है 2017 से 22 के बीच में, ठीक है, पाँच सालों के बीच में अगर इसने किसी भी कंपनी में काम किया है, अभी मैं आपको कंपनी भी बताऊंगा किस तरह की कंपनी होनी चाहिए और क्या उसका क्राइटेरिया है। अगर इसने 2017 और 22 के बीच कहीं पे काम किया हुआ है या कहीं पे टीचिंग experience इसके पास है, तो ये आसानी से उस experience को जहाँ पर भी मांगेगा वो लगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि CITS course ये करेंगे 2022-23 में, फिर ये दो साल का experience लेंगे तो वही माना जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके पास आपने DIPLOMA, ITI, BTech जो भी कर लिया, उसके बाद का experience काउंट होगा, चाहे वो CTI course के पहले आपने experience लिया हो या CITS course CTI के बाद आपने experience लिया हो, experience होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब देखिए बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास experience नहीं होगा लेकिन जुगाड़ से बनवा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए पहले आपको जानकारी नहीं थी, ये अब मैं कहाँ से जुगाड़ बताऊंगा भाई, काफ़ी ज़्यादा लोग मुझसे पूछेंगे जुगाड़ बता दीजिए, अब भाई मुझे तो इतनी जानकारी है नहीं, लेकिन आप इसको थोड़ा बहुत अगर कहीं पे डिमांडेड है तो आप बनवा सकते हैं। अब देखिए अगली जो चीज़ है, अगले स्टूडेंट की बात करते हैं। मान लीजिए जो 2022 में पास आउट है, ठीक है, 2021 में पास आउट है, अब उसके पास तो experience होगा नहीं क्योंकि अभी अभी पास आउट हुआ है, उसके बाद उसने CITS का कोर्स कर लिया, तब उसको CITS के बाद जो है experience लेना पड़ेगा, ठीक है। वेट करेगा वो साल दो साल का, जब उसका experience कंप्लीट हो जाएगा तब कहीं पे वैकेंसी आती है तो अप्लाई करेगा, ठीक है। क्योंकि देखिए experience तो मुझे नहीं लगता कि कहीं पर ऐसा है जो नहीं मांगेगा, क्योंकि experience किसी भी Instructor की वैकेंसी है वहाँ पर experience मांगता ही है, चाहे किसी भी तरह की वैकेंसी हो, तो experience तो आपसे मांगेगा ही, ठीक है। तो जो लोग फ्रेशर हैं या एक भी एक साल पास आउट हुए हुआ है, उनको CITS कोर्स करने के बाद ही experience लेना पड़ेगा और तभी वो किसी फॉर्म में जो है पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो ऐसे लोगों को क्या लाभ है CITS कोर्स करने का, इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, 2021 का प्लेलिस्ट है, आप उसको चेक करिएगा तो आपको क्यों आपको CITS कोर्स करना चाहिए, भले भी आपके पास experience हो या ना हो, आप Instructor बने या ना बने, तो उससे रिलेटेड वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप जाकर उसको वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो हम लोग बात करते हैं कि experience. देखिए या आपका ट्रेड से रिलेटेड टीचिंग का experience हो तो बहुत बेस्ट है, बहुत बढ़िया है, लेकिन अगर इस तरह का experience नहीं है आपको तो आप कहीं पे भी कहीं से भी experience ले सकते हैं। कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। पहली चीज़ ये है कि जो आपका experience है वो ट्रेड से रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। यानी कि आप पहला जो ये बात आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपके पास experience आप लगा रहे हैं वो आपके पास ट्रेड से रिलेटेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने फिटर से सारी चीज़ें पढ़ी हैं, पढ़ाई की, CITS का कोर्स किया और आप साबुन, आपने साबुन तेल किसी कंपनी में बेचा, उससे आपको experience भी मिल गया और आपने वो लगा दिया, तो वो काउंट नहीं होगा। फिटर से अगर आपने सारी पढ़ाई की है तो जो आपका experience होना चाहिए वो फिटर में होना चाहिए। यानी कि किसी मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में आप काम कर रहे हो, किसी आ, ऐसी जगह पे काम कर रहे हो जहाँ पर इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोई गतिविधियाँ होती हों, फिटर से रिलेटेड कोई काम होता हो, तो वही experience आपका माना जाएगा। ऐसे नहीं कि आपने बहुत से लोग करते हैं जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन करते हैं, फिर उसके बाद किसी कंपनी में सेल्स में या किसी भी तरह के लग जाते हैं, तो वो experience आपका काउंट नहीं होगा कि आपने फिटर से तो किया लेकिन आप कहीं साबुन तेल या कुछ भी बेच रहे हैं, सेल्स से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं, तो आपका नहीं माना जाएगा। फिटर से रिलेटेड या जो भी आपका ट्रेड है उससे रिलेटेड experience होना चाहिए। यानी कि जो भी आपका experience, जो भी आप काम उतने दिनों में कर रहे थे, साल दो साल तीन साल, वो आपका आपके ट्रेड से रिलेटेड होना चाहिए। दूसरा आपका जो है, जिस भी कंपनी से आप दिखा रहे हैं वो कंपनी रजिस्टर्ड होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अब कोई डीलर है जिसका कुछ अता पता नहीं है, तो इसके रजिस्टर का सबसे बड़ी पहचान है कि टिन नंबर होता है, ठीक है। एक होता है टिन नंबर, ठीक है। अगर आप कहीं जुगाड़ से भी बनवा रहे हैं तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, कंपनी रजिस्टर्ड हो और उसके पास उसका टिन नंबर जो है वो सरकार की तरफ से अलॉट हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी डीलर के यहाँ का आपका काम कर रहे हैं आप, जो फर्जी काम कर रहा है, कहीं पे किसी भी तरह का जगह वो रजिस्टर्ड नहीं है कि इस तरह की कोई कंपनी है, ठीक है। जैसे कि बहुत अनऑर्गेनाइज्ड कंपनियां चलती हैं जिनका कहीं पर भी कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, तो वहाँ का experience अगर आपका होगा तो गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा भाई, क्योंकि सरकार तो ऐसे तो है नहीं कि आप बस आके पकड़ा दोगे और कह दोगे कि हमने यहाँ से किया, सरकार मान जाएगी।
वो कुछ ना कुछ आप उसको प्रूफ दोगे ना, हाँ ये कंपनी है, यहाँ पे इस्टेब्लिश्ड है, यहाँ पे मैंने इसका जो है वो किया है, तो कंपनी सरकार उसको चेक कर लेगी, गवर्नमेंट उसके चेक कर लेगी कि हाँ भाई ये कंपनी है, यहाँ से आपने किया हुआ है। तो इस तरीके से आपको experience में इतनी चीज़ें ध्यान रखनी है जो भी मैंने आपको बताया। ITI, DIPLOMA, BTech के छात्र हैं, कितने साल का experience चाहिए ये मैंने आपको बताया। CITS के चाहे पहले का हो चाहे बाद का हो, कोई दिक्कत नहीं है, experience आपका चलेगा। बस आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपका ट्रेड से रिलेटेड होना चाहिए और जिस भी कंपनी से आप उस दिखा रहे हैं experience को, वो कंपनी रजिस्टर्ड होना चाहिए। रजिस्टर्ड होने का कंपनी का सबसे बड़ा ये है कि टिन नंबर उस कंपनी के पास होता है जो रजिस्टर्ड होती है। तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखिएगा और अगर आप क्राइटेरिया को पूरा करते हैं तो आप CITS का कोर्स ज़रूर करिएगा। जैसे ही 2022 सीज़न का फॉर्म आएगा, जून में आने की संभावना है, मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।